पाकिस्तान से आई Seema Haider से एटीएस पूछताछ कर रही है। मोबाइल पर पबजी खेलते हुए ग्रेटर नोएडा के युवक सचिन से प्यार होने के बाद Seema Haider अवैध तरीके से भारत आ गई थी, जिसके बाद उस पर जासूस होने का शक जताया जा रहा है। अब इस मामले की यूपी एटीएस ने जाँच शुरू कर दी है। Seema Haider की अभी तक की जाँच में सामने आए फैक्ट्स को सचिन और सीमा से पूछताछ करके वेरीफाई किया जाएगा और फिर एटीएस नए सिरे से इसकी जाँच करेगी। नेपाल के रास्ते अवैध रूप से भारत आने के बाद सीमा सीधे ग्रेटर नोएडा में अपने प्रेमी के गाँव पहुँची थी और वहाँ चुपचाप उसके साथ रह रही थी। हालाँकि स्थानीय लोगों को जब शक हुआ और पुलिस गाँव पहुँची तो दोनों वहाँ से फरार हो गए थे। इसके बाद यूपी पुलिस ने इन्हें हरियाणा के बल्लभगढ़ से पकड़ा था और कोर्ट में पेश किया था। कोर्ट ने Seema Haider को सशर्त जमानत दी थी। अदालत ने Seema Haider को आदेश दिया था कि लोकल पुलिस अधिकारी को बिना जानकारी दिए वो भारत नहीं छोड़ेंगी। जमानत मिलने के बाद Seema Haider की चर्चा भारत से लेकर पाकिस्तान तक होने लगी। इसके बाद सोशल मीडिया पर सीमा को लेकर तरह तरह के दावे किए जा रहे हैं। कोई उसे जासूस बता रहा है तो कोई उसकी पूरी कहानी को ही मनगढ़ंत बता रहा है। हालाँकि सच्चाई क्या है, ये तो जाँच का विषय है, लेकिन खुद सीमा ने जासूस होने के आरोपों पर बीते दिनों सफाई दी थी। Seema Haider ने भारत आने के बाद सचिन और उसके परिवार के लिए इस्लाम छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया था। इतना ही नहीं, सीमा मांसाहारी खाना छोड़कर शाकाहारी बन गई। Seema Haider ने धर्म बदलने के बाद कहा था कि उसे भारत और हिंदू धर्म बेहद अच्छा लगता है। हालाँकि सीमा के धर्म बदल लेने और हिंदू बन जाने पर पाकिस्तान में लोगों ने नाराजगी जताई थी और कहा था कि उसने हिंदुस्तान के सामने उनकी नाक कटवा दी है।